नमस्कार मैं कशिश और स्वागत है आपका खास प्रोग्राम मुद्दा आजका में अपने भतिज यहाँ पर आकाश बेनर जी को सौपने की पूरी बात कर चुकिये. युकि देखा जाये तो आकाश बेनर जी की शादी और खास तौफ़ा देने की बात मुम्ता मायवती की तरफ से की जा रही है. लेकिन साथे साथ यहाँ पर देखा जाए तो अखिलेश यादव के साथ गडबंधन भी नहीं करना है यानि कि उनकी पार्टी के साथ और योगी अधितिनात का साथ भी नहीं देना है लेकिन यहाँ पर काफी सारे ऐसे मुद्धे है जिसमें कही न कहीं योगी सरकार का पूर लेकिन आज यहाँ पर पूरी तरीके से मिट्टी में मिलती नजर आ रही है उनकी पार्टी अब 200 हो गई 400 हो गई जितनी सीटे हैं सारी सीटों पर अलग अलग प्रत्याश्य को उतारेगी लेकिन मुद्धा यहाँ पर यहाँ पर अगर अपनी पार्टी की कमान मायावती है पर अपने भतीजे को सौब देते हैं तो क्या यहाँ पर पार्टी में वो जान फूख पाएंगे उनके बतीजे या फिर कही ना कही जो उनका खेल है या फिर के लिजिए उनका कदम है वो फेल होता नजर आएगा अमें साथ दीपक है यहाँ पर उनसे सवाल करते हैं जानन पार्टी में शिपपाल और अखिलेश मिलकर कदम बढ़ाते हैं अब शिपपाल अखिलेश के लिए फैसले लेते हैं और फैसले आखरी होता है ठीक उसी तरीके से अगर मायवती का इतियास उठाकर देखा जाए तो मायवती ने कई बार बड़े पद हासिल करें लेकिन हर नहीं पहुंच पाए वो दिली तक गई मद्यपरदेश तक गई कई अलग-अलग राज्यों में उन्हें सरकार बनाने की सोची लेकिन मात इस वज़े से खा जाती है कि उनकी पार्टी में सिर्फ उनके नाम के लावा किसी और का यहां पर बड़ा चहरा नहीं है अगर आख साथ मोर्या का नंबर 2 का मंतरी बनाए लेकिन वो बीजेपी के साथ चले गए साल 2016 में और भी कई ऐसे मंतरी थे जिनको आगे करा लेकिन समय समय के साथ उन्होंने उनका साथ छोड़ दिया क्यूंकि जब सरकार गिरी जब उनके अच्छे दिन चले साथ उनके साथ है लेकि चुनावी चाचा कहा जाता अच के समय में और ठीक उसी तरीके से यहाँ पर बात करें अपने भतीजे को अगर जिम्मेदारी सो पर रही है कि लोकसभा विधान सवा चुनाव में थोड़ा वक्त बचाए नगर निकाय चुनाव से पहले एक चोटी सी अगनी परिक्षा हो स वरना यहाँ पर इनको पिश्चे कर रही है उन्हें को लगता नज आए और जादा गर्म होता नज़ेगा तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर किस तरीके से इस बात को माना जाएं कि उनका समर्थन कर रही हैं अगर यहां पर समर्थन की बात आ रही है तो समर्थन किसी का नहीं कर रही तो गलत हुआ था तरह वो भी किसी ऐसे अजंडे को पकड़ की पीछे पढ़ जाया ताकि उनका नाम हो सके लेकिन मायवती का यह रुत्बा नहीं इसी वज़े से मायवती को आज पुरधान मंत्री पतक का दावेदार समझा जाता है इसी वज़े से मायवती अकेले इतने बड़े पत पर रही और जब मुलायम सिंग यादब भीते तब भी लोकसबा सीटों पर यहां पर बटवारा हुआ तो दस सीटे मायवती को मिली और पांस सीटे सपा को तो यह साबित करता है कि मायवती कितनी बड़ी नेता है यहां पर अब कही ना कही उन्होंने कहा कि आकाश बेनर जी जो उनके भतिज है उनको वह पार्टी कमांद सौब देगी ताकि यूवा सोच यहां पर काम आ सके तो नए लोग यहां पर पार्टी के अंदर आंगे उससे फायदा होगा मैवती देखी मैवती तो खेलती हुए नज़रा रही है वो आप समझ सकते कि क्या है कभी बीजेपी का साथ देती है तो कभी पर्दे के पीछे जो है अखलेस का साथ देती है आपको याद होगा कि मेनपुरी खटॉली जब रामपुर के चुनाब हुए तो तोस वक्त कोई भी अपना प्रत्यासी यहा पर प्रियास करें अगर पार्टी को एक जुट करना है और अगर बस्पा पार्टी को मजबूत बनाना तो सबसे पहले यहां पर तमाम निताओं को जोड़ने का प्रियास करना पड़ेगा क्योंकि लगातार देखा यहां तो एहम बाई समीकरन अभी अखलेस ज्यादब का म बयान भी सामने आए उन्होंने का सपा बसपा साथ हो जाए हमारे तो जादा भैता रहेगा तो क्या लगते कि प्रेंका गांदी उसके लिए क्या कुछ कर सकते हैं यहां पर कि सारी पार्टियास साथ आजए होता है तो बिपक्ष मजबूत होकर मोधी जी को यहां पर जटका दे सकता लेकिन जीत 2024 में अगर देखी जाया आकड़ों के तहें तो मोधी सरकार की बनती नजरा है आप कई न कई सायोग्यों से यह तो मालूम चला कि यहां पर कि क्या हो सकता है मायवती कौन से खुआप कि आप देखे वह पूरे हो सकते हैं लेकिन चली आपको यहां पर मायवती जो फैसले लेती नजराएगी आकाश बेनर जी को लेकर वह सुनाते है कि आपको यहां ईचिए आकाश बेनर देखे लेकर वहां पर कि आपको यहां आकाश